क्लास इलेवन, विषय थ्री, तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य। रोम साम्राज्य दूर दूर तक फैला हुआ था और इसके विशाल राज्य क्षेत्र में आज का अधिकांश यूरोप और उर्वर अर्धचंद्राकार क्षेत्र, ज्यामितीय क्षेत्र में, ठीक है, यानी पश्चिम एशिया और उत्तरी अफ्रीका का एक बड़ा हिस्सा शामिल था। ये हिस्सा कोई छोटा मोटा हिस्सा नहीं था, बल्कि बहुत बड़ा हिस्सा शामिल था। हम इस अध्याय में यह देखने का प्रयास करेंगे, यह पढ़ने का और समझने का प्रयास करेंगे कि इस साम्राज्य का गठन कैसे हुआ, किन किन राजनीतिक ताकतों ने इसके भाग्य को बनाया, संवारा और इस साम्राज्य के लोग किन किन सामाजिक समूहों में विभाजित थे। आप देखेंगे कि यह साम्राज्य अनेक स्थानीय संस्कृतियों और भाषाओं के वैभव से संपन्न था, यानी मिश्रित संस्कृति बन चुकी थी। वहाँ स्त्रियों की कानूनी स्थिति काफी सुदृढ़ थी। समझिए, स्त्रियों को एक अधिकार मिला हुआ था। जो समाज स्त्रियों को दोयम दर्जे का स्थान देता है, जो समाज स्त्रियों के शोषण की बात करता है, जो समाज स्त्रियों का शोषण करता है, जो समाज स्त्रियों के शोषण के लिए अनेक अनेक तरह के कर्मकांड, अंधविश्वास, जादू टोना टोटका, मंदिर मस्जिद गिरजाघर में अपनाता है, वह समाज सबसे अधिक पिछड़ा हुआ समाज साबित होता है। लेकिन आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ पर स्त्रियों को कानूनी रूप से काफी स्थिति सुदृढ़ थी और वैसी स्थिति आज के अनेक देशों में भी देखने को नहीं मिलती है। यही कारण है कि हमारे परिवार की महिलाएं अंधविश्वास का शिकार बन जाती हैं और वे अपने अधिकार और दायित्व को नहीं समझ पाती हैं। उन्हें जरा धर्म के बारे में बताया जाए तो वे अफीम के नशे की तरह गुस्से में आ जाती हैं। वे गोबर की पूजा करती हैं, वे आधे जानवर और आधे आदमी की पूजा करते हैं। ये समझ से परे है। यहीं पर हमारा समाज एक निम्न स्थिति में और एक पतनशील अवस्था में दर्शाता है। हम मानव हैं, हम चिंतनशील मानव हैं, हम ज्ञानी मानव हैं, हमें लॉजिक लगाकर चलना चाहिए। अध्यात्म में कभी यह नहीं कहता कि तुम गोबर की पूजा करो, कभी यह नहीं कहता कि आधे जानवर आधे मनुष्य की कल्पना करो। ये कोरी कल्पना में ख्याली पुलाव में जीने का जो सपना है, ठीक है, ये सरासर गलत है। इसी जगह पर अगर इन यहाँ पे आध्यात्म का एक उपवास की परंपरा को विशुद्ध रूप से चलाया जाए, जहां पर न तो कोई कर्मकांड हो, न पर किसी न ही किसी तरह की अंधविश्वास की परंपरा स्थापित हो, तभी तो एक राजनीतिक चेतना नहीं बल्कि आध्यात्मिक चेतना का विकास होगा। ये आध्यात्मिक चेतना लोगों के जीने का एक महत्वपूर्ण साधन है, बट उसको राजनीतिक चेतना भी चाहिए जो वह अपने स्वावलंबन अधिकार को समझ सके और स्वावलंबी बन सके, अपने परिवार को बना सके, अपने बच्चों को बना सके। और जब सारी महिलाएँ अपने स्वावलंबन के अधिकार को समझ जाएगी तो न जाने कितने परिवार का स्थिति सुदृढ़ और मजबूत हो जाएगा, अंधविश्वास से उनकी स्थिति सुधर जाएगी, वे गलत रास्ते में जाने से बच जाएंगे और हमारा समाज एक निष्पक्ष समाज और एक मानवता वाली समाज स्थापित हो जाएगी। तो इसीलिए तो कहा गया है। लेकिन वहां की अर्थव्यवस्था बहुत कुछ दास श्रम के बल पर चलती थी और जिस वजह से जनता का अच्छा खासा भाग स्वतंत्रता से वंचित रह जाता था। इसका मतलब है कि अगर आपने दास परंपरा को बनाए रखा है तो वह समाज भी निम्न है। पांचवीं शताब्दी और उसके बाद के समय से पश्चिम में साम्राज्य छिन्न-भिन्न हो गया, लेकिन अपने पूर्वी आधे भाग में अखंड और अत्यंत समृद्ध बना रहा। अगले अध्याय में आप खिलाफत के बारे में पढ़ेंगे और इसी सम, इसकी समृद्धि का नींव कैसे स्थापित हुआ, ठीक है, और उसने इसकी शहरी और धार्मिक परंपराओं को विरासत में कैसे प्राप्त किया, इसके बारे में जानकारी हासिल करेंगे। रोम के इतिहासकारों के पास स्रोत सामग्री का विशाल भंडार है, यानी खिलाफत की समृद्धि के बारे में पढ़ेंगे। और सॉरी, रोम के इतिहासकारों के पास स्रोतों का एक विशाल भंडार है और तीन वर्गों में इसे विभाजित किया जा सकता है। पहला है पाठ्य पुस्तक, प्रलेख यानी दस्तावेज, भौतिक अवशेष। पाठ्य स्रोतों में शामिल है कि समकालीन व्यक्तियों द्वारा लिखा गया उस काल का इतिहास, जिसे वर्ष वृत्तांत कहते हैं, एनल्स कहा जाता था, क्योंकि ये वृत्तांत प्रतिवर्ष लिखे जाते थे। सोचिए जरा, ध्यान से देखिएगा, पढ़िएगा कि पत्र, व्याख्यान, प्रवचन, कानून आदि ये सभी प्रतिवर्ष लिखे जाते थे। यानी लेखन कला का नायाब उदाहरण, बहुत ही अच्छी तरीके से इन्होंने इसका उपयोग किया। दस्तावेजी स्रोत मुख्य रूप से उत्कीर्ण अभिलेखों या पैपायरस पेड़ के पत्तों आदि पर लिखी जाती थी, जो पांडुलिपि के रूप में आज हमें मिलते हैं। और उत्कीर्ण अभिलेख कहने का मतलब बड़े-बड़े पत्थरों के ऊपर खोद कर जो लिखा गया था, ठीक है, उसे हम उत्कीर्ण अभिलेख कहते हैं। आमतौर पर पत्थर की शिलाओं पर खोदे जाते थे और इसलिए वे नष्ट नहीं हुए और बहुत बड़ी मात्रा में यूनानी और लाटिनी में पाए गए हैं।
पैपायरस एक सरकंडा जैसा पौधा था जो मिस्र में नील नदी के किनारे उगा करता था। उसी से लेखन सामग्री तैयार की जाती थी। रोजमर्रा की जिंदगी में उसका व्यापक इस्तेमाल किया जाता था और हजारों की संख्या में संविदा पत्र, लेख, संवाद पत्र और सरकारी दस्तावेज आज भी पैपायरस पत्र पर लिखे हुए पाए गए हैं। और पैपायरोलॉजिस्ट, पैपायरोलॉजिस्ट यानी पैपायरस शास्त्री कहे जाने वाले विद्वानों द्वारा प्रकाशित किए गए। जो इसको तैयार करता था उसे हम पैपायरोलॉजिस्ट कहते हैं। भौतिक अवशेषों में अनेक प्रकार की चीजें शामिल हैं जो मुख्य रूप से पुरातत्वविदों को यानी आर्कियोलॉजिस्टों को खुदाई और क्षेत्र सर्वेक्षण आदि के जरिए अपनी खोज में मिलती है, जैसे इमारतें, स्मारक और अन्य प्रकार की संरचनाएं, मिट्टी के बर्तन, सिक्के, पच्चीकारी का सामान, यहाँ तक कि संपूर्ण भूदृश्य जैसे हवाई छायांकन द्वारा प्राप्त। इनमें से प्रत्येक स्रोत हमें अतीत के बारे में एक प्रकार की ही जानकारी प्रदान करता है और इन जानकारियों को मिलाकर देखना अत्यंत उपयोगी हो सकता है। लेकिन कितनी अच्छी तरह से इतिहासकार इन स्रोतों के तथ्यों से अंतर्संबंध बनाता है और यह उसकी कुशलता पर निर्भर करता है। देखिए, ईसा मसीह के जन्म से लेकर सातवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में 630 ईस्वी के दशक तक की अवधि में, ठीक है, पूर्वार्ध का मतलब होता है बीच बीच का पीरियड और उसके बाद का, तो अधिकांश यूरोप, उत्तरी अफ्रीका और मध्य पूर्व तक के विशाल क्षेत्र में दो सशक्त, दो मजबूत, दो ताकतवर साम्राज्य का शासन था। तीन महाद्वीप आपको याद रखने हैं, एशिया, यूरोप और उत्तरी अफ्रीका। ये दो साम्राज्य रोम और ईरान के थे। रोम तथा ईरान के लोग आपस में प्रतिद्वंदी थे और अपने इतिहास के अधिकांश काल में वे आपस में लड़ते रहे। उनके साम्राज्य एक दूसरे के बिल्कुल पास थे। उन्होंने भूमि की एक संकरी पट्टी जिसके किनारे फरात नदी बहा करती थी, अलग करती थी। किसे? दोनों के साम्राज्य की सीमा को। इस अध्याय में हम रोम के साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे, मगर कहीं-कहीं प्रसंगवश रोम के प्रतिद्वंदी ईरान का भी हम उल्लेख करते रहेंगे।
यदि आप नीचे दिए गए मानचित्र पर नजर डालें तो देखेंगे कि यूरोप और अफ्रीका के महाद्वीप एक समुद्र द्वारा एक दूसरे को अलग किए हुए हैं, जो पश्चिम में स्पेन से लेकर पूर्व में सीरिया तक फैला हुआ है और इस समुद्र को हम लोग भूमध्य सागर के नाम से जानते हैं। यह भूमध्य सागर उन दिनों रोम साम्राज्य का हृदय था और रोम का भूमध्य सागर तथा उत्तर तथा दक्षिण की दोनों दिशाओं में सागर के आसपास स्थित सभी प्रदेशों पर अधिकार था। उत्तर में साम्राज्य की सीमा का निर्धारण दो महान नदियों, एक राइन और डैन्यूब से होता था और दक्षिणी सीमा सहारा नामक एक बहुत ही बड़े रेगिस्तान से बनती थी। इस प्रकार इस अत्यंत विस्तृत क्षेत्र में रोम साम्राज्य का फैला हुआ था। दूसरी तरफ कैस्पियन सागर के दक्षिण से पूर्वी अरब तक का समूचा इलाका और कभी-कभी अफगानिस्तान के कुछ हिस्से भी ईरान के नियंत्रण में थे। इन दो महान शक्तियों ने दुनिया के उस अधिकांश भाग को आपस में बांट रखा था जिसे चीनी लोग ताचीन या बृहत्तर चीन या मोटे तौर पर पश्चिम कहा करते थे। ये देखिए उत्तरी और आ, उत्तरी अफ्रीका और यूरोप, ठीक है, नीचे है उत्तरी अफ्रीका एंड then ऊपर में है यूरोप, और बीच का जो देख रहे हैं ब्लू वाटर का, ठीक है, वो वाटर दरअसल भूमध्य सागर क्षेत्र है। साम्राज्य का आरंभिक काल। रोमन साम्राज्य को मोटे तौर पर दो चरणों में बांटा जा सकता है, जिन्हें पूर्ववर्ती और परवर्ती चरण कह सकते हैं। इन दोनों चरणों के बीच तीसरी शताब्दी का समय आता है और उन्हें ऐतिहासिक दो, दो ऐतिहासिक भागों में विभाजित करता है। तो दूसरे शब्दों में कहें तो तीसरी शताब्दी के मुख्य भाग तक की संपूर्ण अवधि को पूर्ववर्ती साम्राज्य और उसके बाद की अवधि को हम लोग परवर्ती साम्राज्य के नाम से पुकारते हैं। दो महाशक्तियों, एक ईरानी साम्राज्य और एक रोम साम्राज्य तथा उनसे संबंधित साम्राज्यों में एक बड़ा अंतर यह था कि रोमन साम्राज्य सांस्कृतिक दृष्टि से ईरान की तुलना में कहीं अधिक विविधतापूर्ण था और इस अवधि के दौरान पार्थियाई तथा बाद में ससानी राजवंशों ने ईरान पर शासन किया। ईरान पर शासन करने वाले राजवंश का नाम है ससानी राजवंश। जिन पर, जिन लोगों पर शासन हुआ अधिकतर उनमें से ईरानी थे और इसके विपरीत रोमन साम्राज्य ऐसे क्षेत्रों तथा संस्कृतियों का एक मिला-जुला रूप था जो कि मुख्यतः सरकार की एक साझी प्रणाली के द्वारा एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे। साम्राज्य में अनेक भाषाएं बोली जाती थी, लेकिन प्रशासन के प्रयोजन हेतु वहां पर लाटिनी और यूनानी भाषाओं का ही प्रयोग होता था। पूर्वी भाग के उच्चतर वर्ग यानी अमीर वर्ग के लोग यूनानी भाषा और पश्चिमी भाग के लोग लैटिनी भाषा का इस्तेमाल करते थे। इन दोनों भाषाओं के बीच की सीमा रेखा भूमध्य सागर को चीरती हुई उस पार अफ्रीकी प्रांत त्रि त्रिपोलितानिया, जो कि लैटिनी भाषा था, और साइरेनाइका यूनानी भाषा के बीच से जाती थी। तो जो लोग ऐसे साम्राज्य में रहते थे वे सभी एकमात्र शासक यानी एक सम्राट की ही प्रजा होते थे, चाहे वे कहीं भी रहते हों और कोई भी भाषा बोलते हों। तो प्रथम सम्राट जो रोमन का था, अगस्टस था, ने 27 ईसा पूर्व में राज्य को स्थापित किया, जिसे प्रिंसिपेट के नाम से जाना जाता है। यद्यपि अगस्टस एक छत्र शासक और सत्ता का वास्तविक स्रोत था, तथापि इस कल्पना को जीवित रखा गया कि वह केवल एक प्रमुख नागरिक है। लैटिन भाषा में उसे प्रिंसेप्स कहा जाता है, इसका अर्थ होता है प्रमुख नागरिक। तो निरंकुश शासक नहीं था और ऐसा सेनेट का सम्मान प्रदान करने के लिए किया गया था। सेनेट वह निकाय था जिसने उन दिनों में जब रोम एक रिपब्लिक यानी गणतंत्र था, सत्ता पर अपना नियंत्रण रखा था। रोम में सेनेट नामक एक संस्था अस्तित्व में कई शताब्दियों तक रहा। वह एक ऐसी संस्था थी जिसमें कुलीन वर्ग के लोग और अभिजात वर्ग के लोग यानी मुख्यतः रोम के धनी परिवारों का ही प्रतिनिधित्व था, दबदबा था। लेकिन आगे चलकर इसमें इटालवी मूल के जमींदारों को भी शामिल कर लिया गया और रोम के इतिहास की अधिकांश पुस्तकें जो आज यूनानी तथा लैटिन में ज़्यादातर लिखी मिलती है, इन्हीं लोगों द्वारा लिखी गई थी। इन पुस्तकों से यह बात स्पष्ट हो जाती है कि सम्राटों की परख इस बात की की जाती थी कि वे सेनेट के प्रति किस तरह का व्यवहार रखते हैं, और सबसे बुरे सम्राट वे माने जाते थे जो सेनेट के सदस्यों के प्रति शत्रुतापूर्ण व्यवहार करते थे और उनको शक की नज़र से देखते थे, फिर उनके साथ क्रूरता व हिंसा करते थे, करते रहे। तो कई सेनेटर गणतंत्र युग में लौटने के लिए तरसते थे, किंतु अधिकतर सेनेटरों को यह यह एहसास जरूर हो गया था कि यह एक इम्पॉसिबल वर्क है। इस साम्राज्य में गणतंत्र यानी रिपब्लिक एक ऐसी शासन व्यवस्था थी जिसमें वास्तविक सत्ता सेनेट नामक निकाय में निहित थी। सेनेट में धनवान परिवारों के एक छोटे से समूह का बोलबाला रहता था, जिन्हें अभिजात कहा जा सकता है। तो व्यवहारिक तौर पर गणतंत्र अभिजात वर्ग की सरकार का शासन सेनेट नामक संस्था के माध्यम से चलाता था और गणतंत्र 509 ईसा पूर्व से 27 ईसा पूर्व तक चला। लेकिन 27 ईसा पूर्व में जूलियस सीजर के दत्तक पुत्र तथा उत्तराधिकारी ऑक्टेवियन ने उसका तख्ता पलट दिया और सत्ता अपने हाथों में ले ली और अगस्टस नाम से रोम का सम्राट बन बैठा। सेनेट की सदस्यता जीवन भर चलती थी और उसके लिए जन्म की अपेक्षा धन और पद प्रतिष्ठा को अधिक महत्व दिया जाता था।
सम्राट और सेनेट के बाद साम्राज्यिक साम्राज्यिक शासन की एक अन्य प्रमुख संस्था सेना थी। इसका मतलब है कि साम्राज्य को ज़िंदा रखने के लिए, साम्राज्य को बढ़ाए रखने के बनाए रखने के लिए और बढ़ाने के लिए हमें सेना की मज़बूत आवश्यकता पड़ती रहती है। फारस के साम्राज्य में तो बलात् भर्ती वाली सेना थी, जबरन सबको बुला करके और ला करके सेना में भर्ती किया जाता था। लेकिन रोम की सेना एक व्यावसायिक सेना थी। अब सेना के अंतर में समझिए आप, रोम की सेना एक व्यावसायिक सेना थी, मतलब काम करेंगे तो पैसा मिलेगा, ठीक है। और यही फारस में क्या था, यानी ईरान में क्या था, तो जबरन खींच करके लाया जाता था, जिसमें प्रत्येक सैनिक को वेतन दिया जाता था और न्यूनतम 25 वर्ष तक सेवा करनी पड़ती थी। एक वेतन भोगी सेना का होना निस्संदेह रोमन साम्राज्य की अपनी एक खास विशेषता बन गई। सेना साम्राज्य में सबसे बड़ा एकल संगठित निकाय थी, जिसमें चौथी शताब्दी तक लगभग छह लाख सैनिक थे और उसके पास निश्चित रूप से सम्राटों का भाग्य निर्धारित करने की शक्ति थी। सैनिक बेहतर वेतन और सेवा शर्तों के लिए लगातार आंदोलनरत करते रहते थे। यदि सैनिक अपने सेनापतियों और यहाँ तक कि सम्राटों द्वारा निराश महसूस करते थे तो ये आंदोलन प्रायः सैनिक विद्रोहों का रूप ले लेते थे। यह भी ध्यान रहे कि रोम सेना की जो तस्वीर हमारे सामने पेश की गई है, वह उन इतिहासकारों के द्वारा तैयार की गई थी जो सेनेट के प्रति सहानुभूति रखते थे। सेनेट सेना से घृणा करती थी और उससे डरती थी, क्योंकि वह प्रायः अप्रत्याशित हिंसा का स्रोत था और विशेष रूप से तीसरी शताब्दी की तनावपूर्ण परिस्थितियों में जब सरकार को अपने बढ़ते हुए सैन्य खर्चों को पूरा करने के लिए भारी टैक्स लगाने पड़े थे। संक्षेप में सम्राट, अभिजात वर्ग, सेना साम्राज्य के राजनीतिक इतिहास में तीन प्रमुख खिलाड़ी थे। अलग-अलग सम्राटों की सफलता इस बात पर निर्भर करती थी कि वह सेना पर कितना नियंत्रण रख पाते हैं, और जब सेनाएँ विभाजित हो जाती थी तो इसका परिणाम सामान्यतः गृह युद्ध के रूप में मिलता था। एक ऐसे वर्ष उनहत्तर ईस्वी को छोड़कर जब एक के बाद कुल मिलाकर चार सम्राट गद्दी पर बैठे। पहले दो शताब्दियों में कोई गृह युद्ध नहीं हुआ और अपेक्षाकृत शांति भी बनी रही। सिंहासन यथासंभव पारिवारिक वंशक्रम पर आधारित था, यानी वंशानुगत व्यवस्था था। पिता का राज्य पुत्र को मिलता था, चाहे यह नैसर्गिक हो अथवा ग्रहण किया हुआ हो या उत्तराधिकारी दत्तक हो, और सेना भी इसी सिद्धांत को पूरी तरह से मानती थी। उदाहरण के लिए टिबेरियस, जिनका शासन पीरियड है चौदह से सैंतीस ईस्वी के बीच में, जो रोम सम्राटों को लंबी कतारों में दूसरा था, प्रिंसिपेट की स्थापना करने वाले अगस्टस का कोई अपना पुत्र नहीं था।
किंतु सत्ता का सहज परिवर्तन सुनिश्चित करने के लिए ऑगस्टस ने उसे गोद ले लिया था, टिबेरियस को। प्रथम दो शताब्दियों में अन्य देशों के साथ युद्ध भी बहुत कम हुए। ऑगस्टस से टिबेरियस द्वारा प्राप्त किया गया साम्राज्य पहले ही इतना लंबा चौड़ा था कि इसमें और अधिक विस्तार करना अनावश्यक प्रतीत होता था। तो वास्तव में ऑगस्टस का शासनकाल शांति के लिए याद किया जाता है, क्योंकि इस शांति का आगमन दशकों तक चले आंतरिक संघर्ष और सदियों की सैनिक विजय के पश्चात हुआ था। साम्राज्य के प्रारंभिक विस्तार में एकमात्र अभियान सम्राट त्राजान ने 113 से 117 ईस्वी में चलाया, जिसके द्वारा उसने फ्रात नदी के पार के क्षेत्रों में निरर्थक रूप से कब्जा कर लिया, लेकिन उसके उत्तराधिकारियों ने उन इलाकों को छोड़ दिया। सम्राट त्राजान का स्वप्न भारत की विजय। दरअसल ये ख्वाब इन्होंने देखा था कि हम भारत को भी विजय कर लेंगे। अब होता यह है कि तत्पश्चात एक भयंकर भूकंप से पीड़ित एंटियोक में सर्दी का दिन था और 116 ईस्वी में त्राजान फ्रात नदी के रास्ते आगे की ओर बढ़ता हुआ पार्थियन की राजधानी टेसिफुन तक चला गया। फिर वहां फारस की खाड़ी के सिरे पर पहुंच गया। कैसियस डियो के अनुसार वहां पर वह भारत की ओर जाने वाले किसी वाणिज्यिक पोत को ललायत नजरों से देख रहा था और चाह रहा था कि काश वह सिकंदर जैसा जवान होता। इस काल की विशेष उपलब्धि यह रही कि रोमन साम्राज्य के प्रत्यक्ष शासन का क्रमिक रूप से काफी विस्तार हुआ और इसके लिए अनेक आश्रित राज्यों को रोम के प्रांतीय राज्य क्षेत्र में मिला लिया गया। तो निकटवर्ती पूर्वी राज्य पूर्वी ऐसे राज्यों से भरा पड़ा था, लेकिन दूसरी शताब्दी के प्रारंभिक वर्षों तक जो राज्य फ्रात नदी के पश्चिम में और पड़ते थे, मतलब पश्चिम में दैट मीन्स रोम राज्य क्षेत्र की ओर, उन्हें भी रोम द्वारा हड़प लिया गया। तो प्रासंगिक तौर पर यह उल्लेखनीय है कि ये राज्य अत्यंत समृद्ध थे और उदाहरण के लिए हेरोड के राज्य से प्रतिवर्ष चौवन लाख दिनारियस के बराबर आमदनी होती थी। दिनारियस रोम का एक चांदी का सिक्का होता था जिसमें लगभग 4.5 ग्राम विशुद्ध चांदी होती थी। देखिए, रोमन साम्राज्य के भूमध्य सागरीय क्षेत्र में रहने वाले लोगों की दृष्टि से निकटवर्ती पूर्व का मतलब था कि भूमध्य सागर के बिल्कुल पूर्व का इलाका, मुख्य रूप से सीरिया, फिलिस्तीन, मेसोपोटामिया के प्रांत जो इराक में हैं, जो रोमन साम्राज्य के हिस्से थे, ये मोटे तौर पर आसपास के क्षेत्र थे, जैसे अरब का इलाका था। वास्तव में इटली के सिवाय, जिसे उन शताब्दियों में प्रांत नहीं माना जाता था, इटली का सिवाय एक प्रोविंस था। साम्राज्य के सभी क्षेत्र प्रांतों में बटे हुए थे और उनसे कर वसूला जाता था।
दूसरी शताब्दी में जब रोम अपने चरमोत्कर्ष पर था, रोमन साम्राज्य स्कॉटलैंड से आर्मेनिया की सीमाओं तक और सहारा से फरात और कभी-कभी उससे भी आगे तक फैला हुआ था। यह सच है कि उन दिनों शासन व्यवस्था को चलाने के लिए उनकी मदद आज जैसी कोई सरकार नहीं थी मदद के लिए। तो फिर प्रश्न यह उठता है कि सम्राटों के लिए इतने लंबे चौड़े और तरह-तरह के इलाकों पर नियंत्रण रख पाना कैसे संभव हुआ, जिनकी आबादी दूसरी शताब्दी के मध्य में लगभग छह करोड़ तक पहुंच गई थी। इस प्रश्न का उत्तर साम्राज्य के शहरीकरण में खोजा जा सकता है। संपूर्ण साम्राज्य में दूर-दूर तक अनेक नगर स्थापित किए गए, जिनके माध्यम से सारे साम्राज्य पर अपना नियंत्रण रखा जाता था। ठीक है, और भूमध्य सागर के तटों पर जो स्थापित किया गया बड़े शहरी केंद्र थे, जिनमें कॉर्थेज, सिकंदरिया और एंटियोक शामिल था। ये सबसे बड़े साम्राज्य थे और बड़े शहरी केंद्र थे साम्राज्य का। साम्राज्यिक प्रणाली के मूल आधार थे और इन्हीं शहरों के माध्यम से सरकार प्रांतीय ग्रामीण क्षेत्रों पर कर लगाने में सफल हो पाती थी और जिनसे साम्राज्य के अधिकांश धन संपदा राजकोष में जमा हो जाता था। इसका अर्थ यह हुआ कि स्थानीय उच्च वर्ग रोमन साम्राज्य को कर वसूली और अपने क्षेत्रों के प्रशासन के कार्य में सक्रिय सहायता देते थे। इटली और अन्य प्रांतों के बीच सत्ता का आकस्मिक अंतरण, जो वास्तव में रोम के राजनीतिक इतिहास का एक महत्वपूर्ण पहलू रहा है, तो दूसरी और तीसरी शताब्दियों के दौरान अधिकतर प्रशासक तथा सैनिक ऑफिसर इन्हीं उच्च प्रांतीय वर्गों में से होते थे। इस प्रकार उनका एक नया अमीर वर्ग का, एक नया उच्च वर्ग का प्रांत बन गया, जो कि सेनेट के सदस्यों की तुलना में कहीं अधिक शक्तिशाली थे। ये एक नया वर्ग बना लिया क्योंकि उससे सम्राट का समर्थन हासिल था। जैसे जैसे यह नया समूह उभर कर सामने आया, सम्राट गैलिनियस दो सौ दो सौ तिरपन ईस्वी से लेकर दो सौ अड़सठ ईस्वी ने इसके बीच में शासन किया। उसने सेनेटरों को सैनिक कमान से हटाकर इस नए वर्ग के उदय को सुदृढ़ बना दिया। और प्रायः ऐसा कहा जाता है कि गैलिनस ने सेनेटरों को सेना में सेवा करने और अथवा इस तक पहुंच रखने पर पाबंदी लगा दी थी ताकि साम्राज्य का नियंत्रण उनके हाथों में न जाने पाए। संक्षेप में पहली शताब्दी के बाद वाले वर्षों में और दूसरी शताब्दी के दौरान और तीसरी शताब्दी के प्रारंभिक वर्षों में सेना और प्रशासन में अधिक से अधिक लोग प्रांतों से लिए जाने लगे, हाँ, क्योंकि इन क्षेत्रों के लोगों में को भी नागरिकता मिल चुकी थी और जो पहले इटली तक ही सीमित थी। तो सेनेट पर कम से कम तीसरी शताब्दी तक इटालवी यानी इटली के मूल लोगों का प्रभुत्व बना रहा, इटली के मूल लोगों का प्रभुत्व। लेकिन बाद में प्रांतों से जो सेनेटर आए वे बहुसंख्यक हो गए और इन्हीं प्रवृत्तियों से पता चलता है कि साम्राज्य में राजनीतिक और आर्थिक दोनों ही दृष्टियों से इटली का पतन हो चला था। साम्राज्य और भूमध्य सागर के अपेक्षाकृत अधिक समृद्ध और शहरीकृत भागों जैसे स्पेन के दक्षिणी हिस्सों, अफ्रीकी और पूर्वी भागों में एक नए अमीर वर्ग का उदय हो रहा था। तो रोम के संदर्भ में एक ऐसा शहरी केंद्र था जिसके अपने दंडनायक यानी मजिस्ट्रेट, नगर परिषद यानी सिटी काउंसिल और अपना एक सुनियोजित सुनिश्चित राज्य क्षेत्र था, जिसमें उसके अधिकार क्षेत्र में आने वाले कई ग्राम शामिल थे। इस प्रकार किसी भी शहर के अधिकार क्षेत्र में कोई दूसरा शहर नहीं हो सकता था, किंतु उसके तहत कई गांव लगभग हमेशा ही होते थे। आमतौर पर शाही अनुकंपा के कारण गांवों का दर्जा बढ़ाकर उन्हें शहरों का दर्जा और शहरों को गांवों का दर्जा दिया जा सकता था। किसी शहर में रहने का लाभ यही था कि खाने की कमी और अकाल के दिनों में भी इसमें ग्रामीण इलाकों की तुलना में बहुत बेहतर सुविधाएं प्राप्त होने की संभावना रहती थी। क्रियाकलाप एक है, रोमन साम्राज्य के राजनीतिक इतिहास में कौन तीन मुख्य खिलाड़ी थे? प्रत्येक के बारे में एक एक दो पंक्तियां लिखें, ठीक है। और रोमन सम्राट इतने बड़े साम्राज्य पर शासन कैसे कर लेता था, इसके लिए किसका सहयोग महत्वपूर्ण था, इसमें भी लिखना है आपको। डॉक्टर गैलन के अनुसार रोमन शहरों का ग्रामीण क्षेत्रों के साथ बर्ताव, तो कई प्रांतों में लगातार कई वर्षों से पड़ रहे अकाल ने साधारण से साधारण बुद्धि वाले आदमी को भी यह बता दिया कि लोगों में कुपोषण के कारण बीमारियां हो रही है। शहर में रहने वाले लोगों का फसल कटाई के शीघ्र बाद अगले पूरे वर्ष के लिए पर्याप्त मात्रा में खाद्यान्न अपने भंडारों में भर लेना एक रिवाज हो गया था। तो सारा गेहूं, जौ, सेम तथा मसूर और दालों का काफ़ी बड़ा हिस्सा शहरियों द्वारा ले जाने के बाद भी कई प्रकार की दालें किसानों के लिए बची रह गई थी। तो सर्दियों के लिए जो कुछ भी बचा था उसे खा पीकर खत्म करने के पश्चात देहाती लोगों को बसंत ऋतु में यह स्वास्थ्यकर खाद्यों पर निर्भर रहना पड़ा। जैसे उन्होंने पेड़ों की टहनियाँ, छालें, जड़ें और झाड़ियाँ, यह खाद्य पेड़ पौधे और पत्ते खाकर किसी तरह अपने प्राणों को बचाए। जरा सोचिए। सार्वजनिक स्नान गृह रोम साम्राज्य की एक महत्वपूर्ण और एक शहरी विशेषता थी। जब एक ईरानी शासक ने ऐसे स्नान गृह को, नहाने वाले घर को, ठीक है, जिसको स्विमिंग पूल आप कहते हो, ईरान में शुरू करने का प्रयत्न किया। ये एक्चुअली रोम में पहले से प्रचलित था, ठीक है, तो वहाँ उसे पुरोहित वर्ग के क्रोध का सामना करना पड़ा। उसने कहा कि जल एक पवित्र वस्तु है और सार्वजनिक स्नान करने से जल का अपवित्रीकरण हो जाता है। तो शहरी लोगों का यह एक एंटरटेनमेंट का साधन है, उच्च वर्ग के लोगों का, संभ्रांत लोगों का।
तीसरी शताब्दी का संकट। यदि पहली और दूसरी शताब्दियाँ कुल मिलाकर शांति, समृद्धि और आर्थिक विस्तार की प्रतीक थी, तो तीसरी शताब्दी आंतरिक मानव के आंतरिक तनाव के पहले बड़े संकेत लेकर सामने आए। 230 के दशक से साम्राज्य ने स्वयं के कई मोर्चों पर जूझता पाया। ईरान में 225 ईस्वी में अपेक्षाकृत एक अधिक आक्रामक वंश उभर कर सामने आया और इस वंश के लोग स्वयं को ससानी कहते थे और केवल 15 वर्षों के भीतर यह तेजी से फरात की दिशा में फैल गया। हमें तीन भाषाओं में खुद एक प्रसिद्ध शिलालेख में ईरान के शासक शापूर प्रथम ने दावा किया था कि उसने छह लाख रोमन सेना का सफाया किया, कर दिया है। सॉरी, साठ हजार रोमन सेना का सफाया कर दिया है और रोम साम्राज्य की पूर्वी राजधानी एंटियोक पर भी कब्जा कर लिया है। इसी बीच कई जर्मन मूल की जनजातियां और राज्य समुदाय, जिनमें से एक प्रमुख था एलमन्नाई, फ्रैंक और गोथे, ने राइन और डेन्यूब नदी की सीमाओं की ओर बढ़ना शुरू कर दिया। 233 से 280 तक की समूची अवधि में उन प्रांतों की पूरी सीमा पर बार-बार आक्रमण हुए जो काला सागर से लेकर आल्प्स और दक्षिणी जर्मनी तक फैले हुए थे। आल्प्स एक पर्वत है। रोमवासियों को डैन्यूब से आगे बढ़ने का क्षेत्र छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा। ठीक है, जबकि इस काल के सम्राट उन लोगों के विरुद्ध लगातार युद्ध करते रहे जिन्हें रोमवासी विदेशी बर्बर कहा करते थे। तीसरी शताब्दी में थोड़े-थोड़े अंतर से अनेक सम्राट सत्तासीन हुए, जो इस तथ्य का स्पष्ट सूचक है कि इस अवधि में साम्राज्य को बेहद तनाव की स्थिति से गुजरना पड़ा। लिंग, साक्षरता और संस्कृति। रोम रोमन साम्राज्य की अपेक्षाकृत अधिक और आधुनिक एक विशेषता में से एक यह थी कि उन दिनों एक एकल परिवार का ज़्यादा ही चलन था, मतलब छोटा परिवार। वयस्क पुत्र अपने पिता के परिवारों के साथ नहीं रहते थे। ध्यान देंगे, वयस्क पुत्र अपने पिता के परिवारों के साथ नहीं रहते थे और वयस्क भाई बहुत कम साझे परिवार में रहते थे। तो दूसरी ओर दासों को परिवार में सम्मिलित किया जाता था, क्योंकि रोमवासियों के लिए परिवार की यही अवधारणा थी। तो सामान्यतः गणतंत्र के परवर्ती काल तक विवाह का रूप ऐसा था कि पत्नी अपने पति को अपनी संपत्ति देती नहीं थी, ठीक है, हस्तांतरित नहीं करती थी, किंतु अपने पैतृक परिवार में वह अपने पूरे अधिकार बनाए रखती थी। मतलब पैतृक परिवार अपने घर पर भी। तो महिला का दहेज वैवाहिक अवधि के दौरान उसके पति के पास चला जाता था। महिला का दहेज जब उनकी शादी हो जाती थी तो उसके बाद पति के पास चला जाता था, किंतु महिला अपने पिता की मुख्य उत्तराधिकारी बनी ही रहती थी और अपने पिता की मृत्यु होने पर उसकी संपत्ति की स्वतंत्र मालकिन बन जाती थी। इस प्रकार रोम की महिलाओं को संपत्ति के स्वामित्व व संचालन में व्यापक कानूनी अधिकार हासिल थे। आपने पढ़ा। साथ ही साथ इन्हें कानूनी अधिकार कानून के अनुसार पति पत्नी को संयुक्त रूप से एक वित्तीय हस्ती नहीं बल्कि अलग-अलग दो वित्तीय हस्ती माना जाता था। इसको याद रखेंगे। ये आपका सवाल बनता है कि रोम के कानून के अनुसार पति पत्नी को संयुक्त रूप से एक साथ पैसे के लेन देन के मामले में एक वित्तीय हस्ती नहीं माना गया, बल्कि अलग-अलग दो वित्तीय हस्ती माना गया। मतलब पति की संपत्ति अलग है, उसका हिसाब किताब वहाँ है, पत्नी की संपत्ति अलग है, इसका हिसाब किताब वहाँ है। हमारे आज के समाज में क्या है कि एक वित्तीय हस्ती पति के पास होती है, ठीक है, तो और पत्नी को पूर्ण वैधिक स्वतंत्रता प्राप्त थी, यानी पूर्णतः उन्हें एक नियमतः और नैतिकता के तहत आज़ादी हासिल थी। तलाक देना अपेक्षाकृत आसान था और इसके लिए पति अथवा पत्नी द्वारा केवल विवाह भंग करने के इरादे की सूचना देना ही काफी था। दूसरी ओर 28 ये पुरुष 28, 29, 30, 32 की आयु में विवाह करते थे, जबकि लड़कियों की शादी 16, 18 व 22 से 23 साल की आयु में की जाती थी। इसलिए पति और पत्नी के बीच आयु का अंतराल बना रहता था। इस यह समानता को कुछ बढ़ावा मिलेगा, इससे यह समानता को बढ़ावा मिलेगा और विवाह आमतौर पर परिवार द्वारा नियोजित होते थे। इसमें कोई संदेह नहीं है कि महिलाओं पर उनके पति अक्सर हावी रहते थे, ठीक है। तो महान कैथोलिक बिशप ऑगस्टिन, जिन्होंने अपना अधिकांश जीवन उत्तरी अफ्रीका में बिताया था, उसने लिखा है कि उनकी माता की उनके पिता द्वारा नियमित रूप से पिटाई की जाती थी, ठीक है, माता की पिता द्वारा। और जिस छोटे से नगर में वे बड़े हुए वहाँ के अधिकतर वाइफ्स यानी पत्नियाँ इसी तरह की पिटाई से अपने शरीर पर लगी खरोंचें दिखाती रहती थी। अंततः पिताओं को अपना बच्चों या अपने बच्चों पर अत्यधिक कानूनी नियंत्रण होता था। तो कभी-कभी दिल दहलाने वाली सीमा तक, जैसे एक बहुत ही रेयर एग्जाम्पल है कि बच्चों को मामले एक किसी मामले में या वांछित मामले में उन्हें जिंदा रखने और मार डालने तक का कानूनी अधिकार प्राप्त था। तो ऐसी जानकारी मिलती है कि कभी-कभी पिता शिशुओं को मारने के लिए उन्हें ठंड में छोड़ देते थे। बताइए कितना कठोर तरीका था।
साक्षरता की स्थिति क्या थी, यह निश्चित रूप से एक कामचलाऊ साक्षरता की दरें हमें साम्राज्य के अलग-अलग भागों में मिलता है। जैसे उदाहरण के लिए पोम्पेई नगर में जो 79 ईस्वी में ज्वालामुखी फटने से दफन हो गया था, इस बात का ठोस प्रमाण मिलता है कि वहाँ काम चलाऊ साक्षरता व्यापक रूप से विद्यमान था। पोम्पेई की मुख्य गलियों की दीवारों पर अंकित विज्ञापन और समूचे शहर में एक ग्राफिटी पाए गए हैं। इसके विपरीत मिस्र में आज भी सैकड़ों पेपायरस बचे हुए हैं जिन पर अत्यधिक औपचारिक दस्तावेज जैसे संविदा पत्र आदि लिखे गए हैं और ये संविदा पत्र आमतौर पर व्यावसायिक लिपिक द्वारा तैयार किया गया। रोमन साम्राज्य में सांस्कृतिक विविधता कई रूपों में आपने देखा है कि पाया गया है। तो धार्मिक संप्रदाय जैसे स्थानीय देवी देवताओं की भरपूर विविधता है। साथ ही साथ आप यह भी देखेंगे कि वहाँ की वेशभूषा, रहन सहन की शैलियाँ, फिर उनके खाने पीने के भोजन के तरीके, सामाजिक संगठन के रूप में जनजातीय और उनकी बस्तियों के अनेक रूप जो अरामाइक निकटवर्ती पूर्व में उसका भाषा भी रहा था, यानी एक विविधता से भरा हुआ था। मिस्र में कॉप्टिक और उत्तरी अफ्रीका में प्यूनिक तथा बर्बर और स्पेन तथा उत्तरी पश्चिमी में कैल्टिक भाषा बोली जाती थी, परंतु इनमें बहुत सी भाषाई संस्कृतियां पूर्णतः मौखिक थी। वे कम से कम तब तक मौखिक रही जब तक उनके लिए एक लिपि का आविष्कार नहीं किया गया। और फॉर एग्जाम्पल आर्मेनियाई भाषा के लिखना भी बहुत देर बाद पाँचवीं शताब्दी में शुरू हुआ। हालांकि तीसरी शताब्दी के मध्य तक बाइबल का कॉप्टिक भाषा में अनुवाद हो चुका था कई स्थानों पर, और लैटिन भाषा के प्रसार ने उन भाषाओं को बिल्कुल एक लिखित रूप में दे दिया। तो जिसका लिखा जाना प्रथम शताब्दी के पश्चात बंद भी हो जाता है। आ, किसका? केल्टिक भाषा का।